स्वागत है आपका दिव्य हिमाचल टीवी में। मैं हूं दीक्षा शर्मा। शाम के छह बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज उस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, खास तौर पर मुख्यमंत्री की ओर से जो आज बड़े ऐलान किए गए हैं बेटियों को लेकर और सिंगल महिलाओं को लेकर, उस बारे में जानकारी देंगे। ये बात हालांकि पहले भी सामने आई थी कि जो महिलाएं सिंगल हैं, जैसे कि एकल नारियां हैं, उसमें तलाकशुदा महिलाएं भी हैं, विकलांग महिलाएं भी हैं और ऐसी महिलाएं भी जिनकी शादी ही नहीं हो पाई, कैसे सरकार उनके लिए सहारा देने वाली है, इस पर आज चर्चा करेंगे क्योंकि इस योजना की शुरुआत होने जा रही है। और सबसे बड़ी बात उन बेटियों को लेकर भी करेंगे जिन्हें पच्चीस हजार रुपए मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से दिए जाएंगे, यानी कि सरकार की ओर से मिलने वाले हैं। ये किन बालिकाओं को लाभ दिया जाएगा, ये भी जानकारी बिल्कुल हम आपके साथ साझा करेंगे। मुख्यमंत्री सुक्खू झारखंड और महाराष्ट्र जाएंगे, कब जाएंगे, किस वजह से जा रहे हैं, ये भी जानकारी लेकर आए हैं। और गारंटियों पर बड़ा घमासान छिड़ता हुआ आखिरकार क्यों नजर आ रहा है, जानकारी इससे संबंधित भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। आ, लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे क्योंकि देखिए लगातार ड्राई वेदर का सिलसिला जारी है और मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से पूर्वानुमान ये जारी किया गया है कि एक हफ्ते तक फिर मौसम साफ बना रहेगा, शुष्क मौसम होगा। इस बीच बारिश बर्फबारी नहीं हो रही है। ये बड़ी परेशानी Himachal Pradesh के लिए हो गई है क्योंकि अक्टूबर माह के मिड से ही बारिश बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो जाया करता था, लेकिन अभी तकरीबन अगर हम पिछले महीनों की गिनती भी करें तो डेढ़ से दो महीने ऐसे हो गए हैं जब बारिश की एक बूंद तक हिमाचल में नहीं गिरी है और इस वजह से किसान बागवान परेशान है। ड्राइनेस लगातार बढ़ती जा रही है। अगर किसी को मुनाफा हुआ है तो सिर्फ वो होटलियर्स हैं क्योंकि इस बीच पर्यटकों की तादाद यहाँ पर ज़रूर बढ़ी है। कारण उसका बड़ा ये है कि दीपावली का त्यौहार था और इसी बीच बाहरी राज्यों में जहरीली हवा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। इससे निजात पाने के लिए हिमाचल का रुख ज़रूर पर्यटकों ने किया है। दो से तीन पर्यटकों से आज हमने बातचीत की तो उनका ये कहना था कि शिमला में एंटर होते ही एक बड़ा फर्क उन्हें महसूस हो रहा है। बाहरी राज्यों के मुकाबले यहाँ पर प्रदूषण बहुत कम है और इसीलिए ताज़ा तरीन हवाओं का लुत्फ उठाने के लिए वो यहाँ पर पहुँचे हैं। तो पर्यटकों की तादाद ज़रूर बढ़ी है और तापमान को लेकर भी हालांकि काफ़ी अंतर है। जैसे अगर हम गुरुग्राम की बात करें तो वहाँ अभी भी तापमान तीस के पार है, जबकि शिमला सिटी में पंद्रह के आसपास ये तापमान बताया जा रहा है। तो ये पूर्व अनुमान अभी मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से जारी किया गया है कि एक हफ्ते तक मौसम फिर साफ बना रहेगा, लेकिन किसान बागवान परेशान हैं क्योंकि बारिश नहीं हो रही है।
सुंदरनगर के पुंग स्थित एक शोरूम में आग लगने का मामला सामने आया है। ये दरअसल शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई और आठ लाख का नुकसान हो गया है। गनीमत ये रही कि दिन के वक्त आग लगी, जिस वजह से आसपास के लोगों को जल्द ही इस बारे में पता लगा और फायर ब्रिगेड से उन्होंने संपर्क किया। व्यापारी अपने कामकाज के चलते बाहर गया हुआ था, आउट ऑफ सिटी था। जैसे ही उसे इस बात की सूचना दी गई तो वापस अपने शोरूम के पास आना चाहा जो कि पुंग में स्थित है, लेकिन उस वक्त तक आठ लाख का नुकसान हो चुका था और फायर ब्रिगेड ने आग पर भी काबू पा लिया था। तो बड़ा नुकसान है और मामला यहाँ शॉर्ट सर्किट का ही बताया जा रहा है। किसी और के भरोसे अपनी दुकान छोड़कर ये गया था, लेकिन देखा जा सकता है कि दिन के समय घटना पेश आई, जिस वजह से आधे से ज़्यादा सामान इसका बचा लिया गया है। ये होलसेल का कारोबारी बताया जा रहा है और ये कन्फेक्शनरी इसका स्टोर वहाँ पर बनाया गया था। देखिए, जिला कांगड़ा के पौंग झील में टूरिज्म साइट को विकसित किया जाएगा, इसके लिए तैयारियां शुरू हो गई है। हालांकि ये सरकार की ओर से ऐलान पहले ही कर दिया गया था कि टूरिज्म साइट के तौर पर इसे विकसित किया जाएगा। चार जगहों का चयन हो चुका है और चयन करने के बाद जितना कार्य इन चारों जगहों पर हुआ है उसकी डीपीआर बनाकर केंद्र सरकार को भी भेज दी गई है। दरअसल पर्यटन मंत्रालय और राज्य सरकार आपसी सहयोग से वहां टूरिज्म साइट विकसित करने जा रहे हैं। अभी तक पौंग झील में सुंदर नज़ारे और प्रवासी पक्षियों की आवाज़ थी जो पर्यटकों को आकर्षित अपनी ओर कर रही थी, लेकिन अब अच्छी बात यह है कि टूरिज्म साइट्स विकसित की जाएंगी। चार जगह इसके लिए चुन ली गई हैं। कुछ कार्य जो हुआ था डीपीआर भेज दी गई है। जब फंड केंद्र सरकार से आएगा तो अगला कार्य पूरा होगा। रोजगार वहां के लोगों को इससे मिल पाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा पर्यटक आकर्षित हो पाएंगे, मुनाफा ही मुनाफा होगा आम लोगों को भी, सरकार को भी। इसी के मद्देनज़र रखते हुए पौंग झील को और ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश की जा रही है टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए, पंद्रह नवंबर से हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग शुरू होने जा रही है। तीन महीने तक ये कंटिन्यू रहेगी और ये सबसे बड़ी क्रिकेट लीग अभी तक की हिमाचल में बताई जा रही है। इसमें जीतने वाली टीम को इनाम के रूप में इक्कीस लाख की राशि दी जाएगी, जबकि विजेता टीम को ग्यारह लाख और तीसरे स्थान पर रहने वाली टीम को पाँच लाख और मैन ऑफ द सीरीज रहने वाले को भी पाँच लाख की राशि इनाम के तौर पर दी जाएगी। हर जिले से इसमें बत्तीस टीम पार्टिसिपेट करने वाली है। क्रिकेट लीग का आयोजन सम्मान एंड सलाम फाउंडेशन द्वारा करवाया जाएगा और ये फाउंडेशन के अध्यक्ष विवेक कुमार झा की ओर से बताया गया है कि बत्तीस टीमें इसमें भाग लेने वाली है। हर जिले से ही, यानी कि हिमाचल प्रदेश के ही प्रतिभागी होंगे। एंट्री फीस इक्कीस हज़ार रुपये रखी गई है हर टीम के लिए और आवेदन करने की अंतिम तारीख आठ नवंबर है। फॉर्म यदि आप भरना चाहे तो फाउंडेशन के सुंदरनगर स्थित कार्यालय से भी फॉर्म आपको प्राप्त हो सकते हैं और लीग का आयोजन भी यहाँ सुंदरनगर में करवाया जा रहा है, वहाँ कार्यालय भी मौजूद है। तो एक अच्छा अवसर हिमाचलियों के लिए और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए कहना चाहेंगे जो कि क्रिकेट में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं।
भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल बरसे हैं सुक्खू सरकार पर और कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बयान के सहारे इन्होंने तंज कसा है सुक्खू सरकार पर। दरअसल इनका ये कहना है कि कांग्रेस की गारंटी फेल हो गई है और अब इस बात का उल्लेख तो कांग्रेस के बड़े नेता भी करने लगे हैं। इसीलिए तो राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे अब सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत सभी कांग्रेस नेताओं को नसीहत दे रहे हैं कि उतनी ही गारंटी दे जितनी आवश्यकता है और जितनी पूरी हो सकती है। बेफिजूल में अगर बड़ी गारंटी देंगे और पूरी ना कर पाए तो इससे सरकारों का बेड़ा गर्क हो रहा है। कर्नाटक में सरकार का बेड़ा गर्क हो गया है, बाकी सरकारों को बचाना होगा और इसके लिए वही गारंटी दी जाए जो कि पूरी हो सके। तो अब यहाँ डॉक्टर राजीव बिंदल का मानना है कि कांग्रेस के बड़े नेता भी अब इस बात को अपनी जुबान से कह रहे हैं कि कांग्रेस नाकाम रही है गारंटी पूरी करने में और इसका इम्पैक्ट उनकी पार्टी पे, उनके संगठन पर और कांग्रेस शासित राज्यों में बहुत बुरी तरह से पड़ता हुआ नजर आ रहा है। ये बात भाजपा पहले ही कह रही थी, लेकिन अब तो कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व ने भी कहना शुरू कर दिया है और सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत उन नेताओं को नसीहत दी है जो बार-बार झूठी गारंटी का उल्लेख करते हैं। ये भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से आज एक बड़ा बयान दिया गया है। लेकिन देखिए, इन गारंटियों पर बड़ा घमासान छिड़ता हुआ नजर आ रहा है। ये बात हम इसलिए कह रहे हैं, डेप्यूटी सीएम मुकेश अग्निहोत्री की ओर से आज पलटवार करते हुए ये कहा गया कि कांग्रेस ने Himachal Pradesh में अपनी सभी गारंटी पूरी कर ली है, आधी जो मेन और बड़ी गारंटियां थी वो पूरी हो चुकी हैं। इसके अलावा बाकी की गारंटी भी पूरी कर ली जाएगी। इसके लिए बाकायदा सरकारी दस्तावेज कांग्रेस की सरकार ने बनाए हैं, तो उतावलापन दिखाने की आवश्यकता नहीं है भाजपा को। जो महत्वपूर्ण गारंटी थी वो पूरी हो चुकी है, उसमें महिलाओं को 1500 की राशि भी दे दी गई है, कर्मचारियों के लिए ओपीएस बहाल हो गई है, युवाओं को रोजगार दिया जा रहा है और इसके अलावा स्मार्ट स्कूल्स भी बनाए जा रहे हैं। ये सभी बातें, सभी ऐलान गारंटियों में शामिल थे और ये पूरे भी हो चुके हैं। अब बाकी की गारंटी जल्द पूरी कर ली जाएगी। भाजपा सिर्फ चुनावों के वक्त बाकी राज्यों में आम लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रही है। ये उतावलापन सही नहीं है। सही से फैक्ट देखने चाहिए भाजपा को, उसके बाद ही कोई स्टेटमेंट उन्हें अपनी जुबान से देनी चाहिए। ये नसीहत भी डेप्यूटी सीएम की ओर से दी गई है। एक बात और मुकेश अग्निहोत्री ने कही है कि जो इस वक्त Himachal Pradesh की आर्थिक स्थिति है वो भाजपा की वजह से बहुत कमज़ोर हुई है। इन्होंने बेहिसाब ऋण लिया और कमज़ोर आर्थिक स्थिति में Himachal Pradesh को डाला, लेकिन अब वर्तमान सरकार प्रयास कर रही है कि कैसे कमज़ोर आर्थिक स्थिति के बाहर इसे निकाला जाए। एचआरटीसी के पेंशनर्स आज भी इंतजार में हैं, इन्हें पेंशन अभी भी नहीं मिली। हफ्ते से ज़्यादा का समय हो गया है और सवाल ये उठा रहे हैं, जब घोषणा पूरी नहीं कर सकती थी सरकार तो की क्यों?
बार बार इनसे घोषणाएं की जाती हैं और फिर पूरा करने में सरकार नाकाम रहती है। एचआरटीसी अगर घाटे में है तो उसमें पेंशनर्स की और कार्यरत कर्मचारियों की गलती नहीं है। जल्दी ही अगर कोई स्थायी समाधान नहीं निकाला गया समय से पेंशन देने का, तो ये सड़कों पर उतरेंगे, ये भी चेतावनी इनकी ओर से दे दी गई है। फिलहाल अभी हर वर्ग काफ़ी खुश यूं तो सरकार से नजर आ रहा है। सभी की डिमांड्स पूरा करने की कोशिश की है सरकार ने जितना हो सकता था, लेकिन एचआरटीसी पेंशनर्स आज भी नाराज चल रहे हैं और समस्या वही है कि पेंशन समय से नहीं आई है, तो आज भी इनकी पेंशन नहीं मिल पाई है और न जाने कितने दिनों का इन्हें इंतजार करना होगा। देखिए, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू किन्नौर में थे आज और इन्होंने किन्नौर महोत्सव के समापन में अपनी भागीदारी दिखाई है। यहाँ कुछ बातें इन्होंने किन्नौर समुदाय के लोगों से कही। खास तौर पर इन्होंने प्रशंसा की जो महोत्सव के दौरान प्रस्तुति वहाँ के लोगों की ओर से दी गई है। इनका ये कहना था कि जो प्रस्तुतियाँ दी गई हैं, चाहे लोकगीत पर थी या एकल गीत था या बाकी की प्रस्तुतियाँ थी, वो किन्नौर की संस्कृति को रूबरू करवाती हैं और यही संस्कृति जब बाहर तक पहुंचती है तो किन्नौर के बारे में ज़्यादा जानकारी आम लोगों को और पर्यटकों को मिल पाती है। तो इसके लिए सराहाया है उन्होंने किन्नौर की प्रस्तुतियों को लेकर काफ़ी प्रशंसा की और साथ ही साथ वहाँ की संस्कृति को लेकर भी कई बड़े शब्द कहे हैं। लेकिन इसके अलावा जो चार बड़ी अनाउंसमेंट्स जनजातीय क्षेत्र के लिए हुई है, वो ये मुख्यमंत्री सुक्खू ने कहा कि किन्नौर में एक बड़ा खेल परिसर बनाया जाएगा, 28 करोड़ की लागत से तैयार होगा। इसका मुख्य उद्देश्य है कि बच्चों को नशे से दूर रखा जा सके और उनका ध्यान खेलों की ओर बढ़ाया जा सके, इसीलिए 28 करोड़ की लागत से खेल परिसर का निर्माण होगा। दूसरी बात, किन्नौर में हेलीपोर्ट का निर्माण होने जा रहा है। ये वहाँ के लोगों के लिए बड़ी सौगात रहेगी जिन्हें वाया रोड इतना बड़ा सफ़र करना पड़ता है, अब हेलीपोर्ट के माध्यम से भी वहाँ वो जल्दी पहुँच सकते हैं। तीसरी बात, टापरी में बायोथर्मल टेक्निक से माफ़ी चाहेंगे, जियोथर्मल टेक्निक से टापरी में एक सीए स्टोर बनाया जाएगा और जल्दी ही इसका निर्माण कार्य भी शुरू होने वाला है। इसके लिए समझौता भी हुआ है और बाहरी देश के साथ हिमाचल सरकार का, और ये विश्व का फिलहाल ऐसा पहला सीए स्टोर बताया जा रहा है जो कि जियोथर्मल टेक्निक से बनने वाला है। रिकांगपिओ के लिए वैकल्पिक सड़क मार्ग निर्माण के लिए पाँच करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। अब इससे भी असुविधा और ज़्यादा वहाँ के लोगों को नहीं होने वाली है, तो इससे किन्नौर के लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हुए हैं। और इस बात का उल्लेख मुख्यमंत्री ने वहाँ भी किया कि दस गारंटियों में से पाँच गारंटी वर्तमान सरकार ने पूरी कर ली है और अगली पाँच गारंटी फिर पूरी कर ली जाएगी। क्या आप जानते हैं जल्दी ही मुख्यमंत्री सुक्खू झारखंड और महाराष्ट्र भी पहुंच सकते हैं, स्टार प्रचारक की भूमिका ये अदा करेंगे। दरअसल कांग्रेस की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं इन राज्यों में भी चुनाव के लिए और लिस्ट बनाई जा रही है उन नेताओं की जिन्होंने हर राज्य के चुनाव में अहम भूमिका निभाई थी। ऐसी अहम भूमिका जिससे कि चुनाव जीती है कांग्रेस। जैसे हिमाचल में, जम्मू कश्मीर में जिस भी नेता का अहम योगदान रहा है प्रचार प्रसार के लिए, उनकी अलग से लिस्ट तैयार हुई है। और हिमाचल से मुख्यमंत्री सुक्खू, डेप्यूटी सीएम मुकेश अग्निहोत्री और पूर्व सांसद प्रतिभा सिंह चुनावी प्रचार प्रसार के लिए झारखंड और महाराष्ट्र जा सकते हैं और स्टार प्रचारक की भूमिका वहां मुख्यमंत्री सुक्खू निभाने वाले हैं। हालांकि इससे पहले जब प्रियंका गांधी वाड्रा ने नामांकन भरा था वायनाड में, तो भी मुख्यमंत्री सुक्खू वहां पर मौजूद रहे थे और उस रैली में भी हिस्सा ले चुके हैं। इसके बाद ये लिस्ट भी तैयार हो रही है, जल्दी ही सार्वजनिक हो जाएगी। उसके बाद पता चल सकेगा कि अब आने वाले चुनावों में जो कि बाहरी राज्यों में होंगे उसमें कौन सा नेता हिमाचल का अहम भूमिका निभाने जा रहा है। हालांकि जो पूर्व मंत्री हैं या मौजूदा मंत्री हैं, इनके नाम भी इस लिस्ट में डाले गए हैं। देखिए, मुख्यमंत्री सुक्खू आज क्योंकि किन्नौर में भी थे और इन्होंने जो किन्नौर महोत्सव है उसका समापन समारोह भी देखा और साथ ही साथ उसमें शिरकत की, लेकिन इसके बाद ठीक कल्पा में भी ये बालिका आश्रम में पहुंचे थे। बालिकाओं से मुलाकात इन्होंने की और ये भी बालिकाओं को जानकारी दी कि उनके सताईस वर्ष तक सरकार उनके साथ है, फाइनेंशियली उनका पूरा खर्चा उठाया जाएगा। तकरीबन पच्चीस हज़ार रुपये हर महीने बालिकाओं पर लगाए जा रहे हैं। दरअसल बारहवीं तक हर महीने चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे। उसके बाद जिस भी कॉलेज यूनिवर्सिटी में बालिकाएं एडमिशन लेना चाहती हैं, सरकार उसमें पूरी फीस का भुगतान करेगी। हॉस्टल और पीजी का प्रबंध सरकार की ओर से किया जाएगा। इसके लिए फीस में भी सरकार की ओर से संशोधन होगा। यही नहीं, हवाई आ, आ, सेवा की सुविधा भी इन्हें यहाँ पर दी जाएगी। हवाई यात्रा की सुविधा भी एक तरह से बालिकाओं को दी जाएगी और पंद्रह दिन तक रहने का इंतज़ाम बाहरी राज्यों में या बाहरी देशों में सरकार की ओर से किया जाएगा और इस दौरान थ्री स्टार होटल्स में इन बालिकाओं के लिए बुकिंग होने वाली है। तो ये बड़ी बात है। सबसे अच्छी जानकारी इसमें ये भी दी गई है कि जब तक अपने पाँव पर कोई भी बालिका खड़ी नहीं हो जाती है, सरकार उनका साथ निभाने वाली है। सर्दी हो या गर्मी, कपड़े लेने के लिए पाँच हज़ार रुपये भी इन बालिकाओं को सरकार की ओर से दिए जाएंगे और इस तरह से पूरा पच्चीस हज़ार रुपये का खर्च महीने भर में सरकार बालिकाओं का उठाने जा रही है। हालांकि बालिकाओं को खाने में क्या दिया जा रहा है, हॉस्टल में, पीजी में या उस आश्रम में जहां भी रह रही है, इस पर भी सरकार की पूरी नज़र रहेगी। अच्छे से अच्छे व्यंजन इन्हें खिलाए जा सके और दिवाली के मौके पर या अन्य त्योहारों पर भी पाँच सौ रुपये की राशि सरकार की ओर से इन्हें मिलेगी। इसी के साथ साथ मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना भी अब शुरू होने जा रही है। ये खास तौर पर उन महिलाओं के लिए है जो कि सिंगल महिलाएं हैं, यानी कि जिसमें विधवाएं आती हैं, तलाकशुदा महिलाएं आती हैं, शादीशुदा होकर भी जो अकेली रह रही हैं, ऐसी महिलाओं की मदद होने वाली है। इन महिलाओं के बच्चों को सहारा दरअसल सरकार की ओर से दिया जाएगा तब तक जब तक वो अपने पाँव पर खड़े नहीं होते हैं। सताईस वर्ष की उम्र तक इनके बच्चों को सहारा मिलेगा। दरअसल स्कूल वाली फीस से लेकर अन्य खर्चे भी सरकार उठाएगी और और प्रति माह एक हज़ार रुपये भी इन्हें दिए जाएंगे। इसके अलावा कोई बड़ा कोर्स भी अगर ये छात्र करना चाह रहे हैं, यानी कि इन सिंगल महिलाओं के बच्चे कोई बड़ा कोर्स करना चाह रहे हैं किसी बड़े कॉलेज या यूनिवर्सिटी से, तो उसमें भी सरकार अपनी तरफ से पूरा सहयोग दिखाएगी और तब तक मदद की जाएगी बच्चों की जब तक नौकरी उनके हाथ नहीं लग जाती है। सरकार का ये मानना है कि सिंगल महिलाओं को सबसे ज़्यादा परेशानी आती है बच्चों के पालन पोषण में, इसीलिए सरकार इनका सहयोग कर रही है ताकि उनके बच्चे पढ़े लिखें और बाद में रोजगार हासिल कर सकें और अपनी माँ के बुढ़ापे का सहारा भी बने। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए दिव्य हिमाचल टीवी। धन्यवाद।